राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। आज के इस वीडियो में हम आपको पूर्णिमा व्रत की सरल पूजा विधि बताएंगे। पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है और कथा सुनी जाती है। सत्यनारायण भगवान विष्णु जी के ही स्वरूप है, तो आप इसे विष्णु जी के व्रत भी कह सकते हैं। पूर्णिमा के दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा और व्रत करने से मनोकामनाएं अति शीघ्र पूरी होती है, घर में सुख शांति रहती है और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। पूर्णिमा व्रत का हमारे शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व है। अब देखिए, पूजा करने के लिए आप चौकी लगा लें। चौकी पे आप पीले रंग का वस्त्र बिछा लें। आप चाहे तो अपने मंदिर में भी ये पूजा कर सकते हैं। इसके बाद हम अक्षत का आसन देकर भगवान सत्यनारायण की फोटो को विराजमान कर लेंगे। आप चाहे तो लक्ष्मी नारायण भगवान की फोटो भी विराजमान कर सकते हैं। इसके साथ हम गणेश जी को विराजमान करेंगे, क्योंकि कोई भी पूजा बिना गणेश जी के पूरी नहीं मानी जाती है। तो मैंने यहाँ पे सुपारी स्वरूप में गणेश जी को विराजमान किया है। आप गणेश जी की फोटो या मूर्ति भी ले सकते हैं। इसके साथ अगर आप लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हैं तो उन्हें भी पूजा में ज़रूर से विराजमान करें। तो हमने यहाँ पे सभी भगवान को विराजमान कर लिया है। इसके बाद हम जल के छींटे लगाकर शुद्धिकरण कर लेंगे। अब सबसे पहले हम पूजा में धूप दीप जला लेंगे। इसके बाद हम सभी भगवान को चंदन से तिलक करेंगे। गणेश जी को हम चंदन और रोली दोनों से तिलक करेंगे। कन्हैया का हमने पहले ही स्नान श्रृंगार कर लिया है। अब हम गणेश जी को अक्षत अर्पित करेंगे, धूप घास अर्पित करेंगे और फूल अर्पित करेंगे। विष्णु भगवान को और कन्हैया को हम तिल अर्पित करेंगे। इसके बाद हम वस्त्र स्वरूप सभी भगवान को कलावा अर्पित करेंगे, फूल अर्पित करेंगे। अगर आपको मिल जाए तो पीले फूल अर्पित करें, नहीं तो आपको जो भी फूल मिल जाए आप उसी से भगवान की पूजा करें। इसके बाद अगर आपके पास सत्यनारायण भगवान की कथा की पुस्तक है तो उसे भी चौकी पे ज़रूर से रखें। अब हम विष्णु भगवान और कन्हैया को तुलसी अर्पित करेंगे। भगवान विष्णु जी को तुलसी अति प्रिय है, तो आप जब भी श्री हरि की पूजा करें उन्हें तुलसी ज़रूर से अर्पित करें। इसके बाद देखिए, हमने कलश की स्थापना नहीं की है, फिर भी हम एक छोटे से लोटे में जल भरकर रखेंगे और कलश स्वरूप में हम पूजा कर लेंगे। और देखिए, सत्यनारायण भगवान की पूजा में कलश की स्थापना करना अनिवार्य होता है, लेकिन हम सरल विधि से पूजा कर रहे हैं, इसलिए हमने छोटा सा जल से भरकर लोटा रखा है। इसके बाद हम भोग प्रसाद अर्पित करेंगे।
तो हम गणेश जी को अलग से भोग लगा देंगे क्योंकि गणेश जी को तुलसी अर्पित नहीं की जाती है। और देखिए, सत्यनारायण भगवान की पूजा में पंचामृत और पंजीरी का प्रसाद जरूर बनाएं और भगवान को भोग लगाएं। पूर्णिमा व्रत में इसका विशेष महत्व है। इसके साथ हम जल अर्पित कर देंगे और दक्षिणा अर्पित करेंगे ताकि हमारे पूजा में जो भी कमी हुई हो वो पूरी हो जाए। आप इस दिन केले का भोग भी भगवान को जरूर लगाएं। इसके बाद हम कथा सुन लेंगे। तो हाथ में हम फूल और अक्षत लेकर सत्यनारायण भगवान व्रत की कथा सुन लेंगे। कथा सुनने के बाद हम फूल और अक्षत भगवान की फोटो के पास अर्पित कर देंगे और हम आरती करेंगे। तो हम कपूर से सभी भगवान की प्रेम पूर्वक आरती कर लेंगे। आरती के बाद हम हाथ जोड़कर पूजा में हुई भूल चूक के लिए भगवान से क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। तो इस तरह से हमारी पूर्णिमा व्रत की पूजा पूर्ण हो जाएगी। अगर आप कथा ना भी सुन पाए तब भी आप पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा जरूर करें। अगर आपको पूर्णिमा व्रत की ये सरल पूजा विधि पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।